नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं khabar Kisan Ki यूट्यूब चैनल। मैं हूं आपका दोस्त अंकित शर्मा और आज हम खड़े हैं एक पॉली हाउस में, जहां पर आप मेरे पीछे देखेंगे ये पूरे खीरे की खेती हो रही है यहां पर, और लगभग ये तीन महीने की फसल तैयार हो चुकी है और कुछ ही दिनों में ये फ्रूटिंग देना स्टार्ट कर देगी। तो जैसे कि आप ये देखेंगे कि इस समय हम खड़े हैं खीरे के खेत में और पूरी तरीके से ये पॉली हाउस के अंदर किया जा रहा है। और जैसे कि हम सभी को पता ही है कि देश में आजकल सीडलेस जो खीरा चलता है उसकी काफ़ी डिमांड बढ़ रही है। पहले भी हमने एक वीडियो बनाई थी सीडलेस खीरे की। तो अब ये देखेंगे कि ये पूरा पॉली हाउस का सिस्टम है। अभी ये जो आप ये रस्सी नुमा ये धागे देखेंगे, इसी पे इसको चढ़ाया जाता है, प्लांट को नीचे से ऊपर चढ़ाया जाता है। और जैसे जैसे इसकी ग्रोथ होती है उसके बाद इसको ऊपर जो आप हैंगर देख रहे हैं इसके सहारे इसको और ऊपर ले जाया जाता है। पॉली हाउस में खेती करने का मुख्य उद्देश्य ये रहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा हमारी फसल सुरक्षित रहे, है ना, और ज़्यादा से ज़्यादा जो उसकी पैदावार है वो बढ़ जाए। अगर हम नॉर्मल तरीके से जो हमारे पुराने तौर तरीके हैं उसके तरीके से अगर खेती करते हैं खीरे की, टमाटर की, बेलनुमा जो सब्ज़ी करते हैं, तो उसका प्रोडक्शन कम होता है और उसमें खतरा रहता है कि उसमें कीड़े लग जाएंगे या उसकी पैदावार कम होगी या फिर जो प्राकृतिक आपदा है उसकी दिक्कत हो जाएगी। लेकिन जब हम पॉली हाउस के अंदर खेती करते हैं तो आप ये देखेंगे चारों तरफ से शेड बंद होता है। अगर बात करें इसमें क्या क्या चीज़ें यूज़ होती हैं तो आप ये देखेंगे कि एक शीट होती है प्लास्टिक की, उसके बाद ये नेट नुमा ये चीज़ लगाई जाती है, फिर इसको लोहे की ये जो बड़ी बड़ी रॉड्स होती हैं इसके इसका इसको सहारा दिया जाता है। पूरा एक स्ट्रक्चर तैयार किया जाता है और इसका भी स्ट्रक्चर का भी बीमा होता है, क्योंकि होता क्या है कि जब तेज़ आंधी तूफान आता है तो स्ट्रक्चर ये ख़राब हो जाता है, तो इसका भी बीमा किया जाता है। अब बात करते हैं कि इस फसल को पानी कैसे मिलता है, इस फसल को देखरेख कैसे होती है। तो नीचे आप ये देखेंगे कि ये जो है पाइप्स दिए गए हैं और इसमें टप टप पानी टपकता है। ऊपर शावर्स भी है, जब फसल पक के तैयार हो जाएगी और उसको लगेगा कि टेम्परेचर थोड़ा बढ़ रहा है या घट रहा है तो ऊपर शावर की मदद से टेम्परेचर इसका मेंटेन किया जाएगा, क्योंकि ये चारों तरफ से बंद है तो हवा का आना जाना इसमें पॉसिबल नहीं है, संभव नहीं है, तो शावर के मदद से ये सब चीज़ें की जाती हैं। सबसे अच्छी बात ये बताई मैंने आपको, ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन ले सकते हैं पॉली हाउस जब आप करते हैं, पॉली हाउस में खेती करते हैं और आपकी फसल को आप बचा सकते हैं। तो थोड़ा महंगा होता है, सरकार इसमें सब्सिडी दे रही है। हर प्रदेश में, अधिकांश प्रदेशों में इस टेक्नोलॉजी को लेकर सब्सिडी दी जा रही है, किसानों को मोटिवेट किया जा रहा है कि वो इसमें खेती करें। और ऐसी और भी दिलचस्प जानकारी अगर आप जानना चाहते हैं हमसे khabar Kisan Ki चैनल के माध्यम से, तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। ये तो वीडियो थी, हमने दिखाई आपको पॉली हाउस में, और जब ये फसल पक के तैयार हो जाएगी तो हम आपको दिखाने ही फिर आएंगे, यहाँ पर दिखाएंगे कि कैसे ये फसल पक कर तैयार हो रही है। तो हमारे देश के किसान भाई भी इस तरीके की तकनीकों का उपयोग कर सकते हैं, जहाँ पर पानी का, पानी की समस्या है उन इलाकों में पॉली हाउस आप लगा सकते हैं। खासकर ये जो टेक्नोलॉजी है ये इसराइल की टेक्नोलॉजी है और आजकल राजस्थान के इलाकों में भी काफ़ी लोग पॉली हाउस लगा रहे हैं। इसमें फूलों की खेती भी लोग कर रहे हैं, फलों की खेती भी कर रहे हैं। तो खासकर इसमें जो फसल कारगर है वो बेल वाली जो फसलें होती हैं जैसे टमाटर है, कैप्सिकम है, खीरा है, ये फसल काफ़ी कारगर हैं। तो आशा करते हैं आपको हमारी वीडियो पसंद आएगी। अगर आप भी पॉली हाउस से संबंधित कोई जानकारी जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में हमको लिख सकते हैं और हम आपको बता देंगे कि कहाँ से आप ये स्ट्रक्चर लगा सकते हैं, सरकार इसमें क्या मदद दे रही है, हम पूरी आपको जानकारी दे देंगे। तो बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए khabar kisan ki यूट्यूब चैनल। हमारा चैनल लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, हमें नोटिफिकेशन आया यूट्यूब की तरफ से कि आप जो लोग आपकी वीडियोस देखते हैं उसमें अधिकांश लोग ऐसे हैं जिन्होंने आपका चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है। तो हम आपसे यही निवेदन करेंगे कि देश के किसान के हित में आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी इस वीडियो को आगे प्रमोट करें। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए khabar kisan ki यूट्यूब चैनल। और हम आपको साथ छोड़े जा रहे हैं इस सुंदर से पॉली हाउस के दृश्य के साथ। धन्यवाद।